हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए Yearn Finance मैनेजमेंट प्रोजेक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ। Yearn Finance Management it's a fork of Yearn Finance with native token Y E F I M. यहाँ पे अगर टोकन के सप्लाई की बात करूँ तो वो बहुत ही मिनिमम सप्लाई है, जो कि है सिर्फ और सिर्फ 3700 टोकन। और उसके अलावा ये जो टोकन है वो ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है Uniswap, CoinTiger and Hotbit exchange के ऊपर। तो ये प्रोजेक्ट पूरा कैसे वर्क करता है और उसके अलावा ये टोकन को आप कैसे बाय कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको ये वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो वेबसाइट के रिलेटेड सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ Yearn Finance मैनेजमेंट प्रोजेक्ट के बारे में। यहाँ पे अगर वेबसाइट की बात करूँ तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है Yearn Finance Management it's a fork of Yearn Finance with native token Y E F I M. Deposit of YEFIM token allows you to liquidity mining, yieldfarming and many more. और उसके बाद में यहाँ पे नीचे आपको उनका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर उनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको उनका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस देखने के लिए मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे अगर डेसिमल की बात करूँ तो वो है 18। और उसके अलावा यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो उनका टोटल सप्लाई है वो बहुत ही मिनिमम सप्लाई है, जो कि है ओनली 3700 टोकन। उसके अलावा यहाँ पे आपको नीचे उनके होल्डर्स वगैरह आपको चेकआउट करने के लिए मिल जाता है। तो अब मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Yearn Finance Management it's a fork of Yearn Finance with native token Y E F I M. Deposit of Y E F I M token allows you to stake, borrow and vote. और उसके बाद में यहाँ पे आपको नीचे उनका व्हाइट पेपर डाउनलोड करने के लिए मिल जाता है, तो इसको आप जरूर डाउनलोड कर लेना, तो उनका जो भी टेक्निकल डिटेल वगैरह होगा वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो उनका अपकमिंग प्लान है जो कि है स्टैकिंग, बोरो, वोटिंग वगैरह, वो सभी यहाँ पे जल्दी ही लाइव होने वाला है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली ये कौन से कौन से एक्सचेंज के ऊपर लिस्टेड है और यहाँ पे कौन से कौन से एक्सचेंज के ऊपर ये आने वाला है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, जिसके बारे में मैं आपको डिटेल में बाद में बताने वाला हूँ। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे उनका रोड मैप देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे बेसिकली इन लोगों ने क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री में क्या कर लिया है और आने वाले टाइम में यानी कि क्वार्टर फोर 2020 और यहाँ पे क्वार्टर वन और क्वार्टर टू 2021 में ये लोग क्या करने वाले हैं वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर क्वार्टर फोर की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनका एक्सचेंज लिस्टिंग है जो कि होगा प्रोबिट एक्सचेंज के ऊपर, और उसके अलावा ये जो टोकन है वो ऑलरेडी CoinTiger और हॉटबिट के ऊपर तो आ ही चुका है। और उसके अलावा ये टोकन आने वाला है बैलेंसर और बाकी यहाँ पे जो अलग अलग एक्सचेंजेस के उसके ऊपर ये टोकन आने वाला है। उसके बाद में यहाँ पे अगर क्वार्टर वन की बात करूँ तो यहाँ पे बेसिकली उनका जो मोबाइल एप्लीकेशन है for staking, borrow and what वो आने वाला है। और उसके बाद में यहाँ पे अगर क्वार्टर टू की बात करूँ तो यहाँ पे उनका मार्केटिंग कैंपेन शुरू होने वाला है Yearn Finance management project के बारे में। तो ये बेसिकली आपको यहाँ पे उनका रोड मैप देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे उनका जल्दी ही मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च होने वाला है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी ऑफिशियल Community मिल जाती है, तो इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना, तो उनका जो भी लेटेस्ट अपडेट वगैरह होगा या फिर अगर आपका कुछ भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली उनसे बात करके सॉल्व कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो अब मैं आपको यहाँ पे उनका जो व्हाइट पेपर है उसके बारे में यहाँ पे बता देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर व्हाइट पेपर की बात करूँ तो कुछ इस तरह का आपको सबसे पहले यहाँ पे फ्रंट पेज मिल जाता है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको उनका इंट्रोडक्शन मिल जाता है। और उसके बाद में यहाँ पे अगर की प्रोडक्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनका सबसे पहला प्रोडक्ट है जो कि है Y E F I M token, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है the Y E F I M token is the proprietary token of the Y F management ecosystem, thanks to which it allows processing transaction as an exchange token and also allows peer to peer exchange and value transfer. और उसके बाद में यहाँ पे आपको उनका दूसरा एक टोकन मिल जाता है जो कि है Y F M token. Y F M token is a token of the Y F I M ecosystem. This token is given to the holders of the Y F I M token. Distribution will be carried out randomly. उसके बाद में गाइज यहाँ पे आपको उनका और एक यहाँ पे प्रोडक्ट मिल जाता है जो कि है वाई एफ एम फार्म। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनके दूसरे प्रोडक्ट जो कि है Y F M stake, Y F M borrow, Y F M vote and Y F M volt मिल जाता है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे कौन से कौन से ये लोग बेसिकली प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है और कौन से कौन से आपको यहाँ पे फीचर मिल जाते हैं वो भी आपको यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली आपको उनका टोकनॉमिक्स देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे इन लोगों ने अपने टोकन को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया है वो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली मार्केटिंग ऑडिट पार्टनरशिप के लिए उन लोगों ने रखा है 9.76% टोकन, फ्यूचर लिक्विडिटी के लिए रखा है उन लोगों ने 5.6%, UNISWAP पुल के लिए रखा है 4.15% और प्री सेल के लिए उन लोगों ने रखा था 63.41%। तो कुछ इस तरह से इन लोगों ने यहाँ पे तो कुछ इस तरह से इन लोगों ने अपने टोकन को यहाँ पे अलोकेट किया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यही आपको यहाँ पे रोड मैप देखने के लिए मिल जाता है जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और उसके बाद में लास्ट में यहाँ पे उनका जो टोकन है उसके बारे में यहाँ पे आपको डिटेल मिल जाएगी। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके अलावा गाइज ये जो टोकन है वो ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है कॉइन गेको एक्सचेंज के ऊपर और आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा Yearn Finance मैनेजमेंट। अगर यहाँ पे सिंबल की बात करूँ तो वो है वाई ई एफ I am और यहाँ पे अभी उसके रिसेंट प्राइस की बात करूँ तो वो है अराउंड 82 डॉलर का। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका मार्केट देखने के लिए मिल जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो टोकन है वो आपको मिल जाएगा HOTBIT एक्सचेंज के ऊपर। उसके अलावा ये आपको मिल जाएगा COINTIGER और UNISWAP एक्सचेंज के ऊपर।
तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ सबसे पहले COINTIGER एक्सचेंज के ऊपर और आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं ये जो टोकन है वो ऑलरेडी यहाँ पे ट्रेड हो रहा है और यहाँ पे भी आप रिसेंट प्राइस अभी चेकआउट कर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पे अगर HOTBIT की बात करूँ तो आप देख सकते हैं ये जो टोकन है वो यहाँ पे भी लिस्ट हो चुका है और यहाँ पे भी ये ट्रेड हो रहा है और यहाँ पे भी जो उसका प्राइस है वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइज अगर यहाँ पे Yearn Finance मैनेजमेंट प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनका कंसेप्ट है वो बहुत ही बढ़िया कंसेप्ट है। और उसके बाद में यहाँ पे जो सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे जो उनका टोटल सप्लाई है वो बहुत ही मिनिमम सप्लाई है, जो कि है सिर्फ और सिर्फ 3700 टोकन। और ये जो टोकन है वो ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है बड़े बड़े एक्सचेंजेस जैसे कि Uniswap, CoinTiger and HOTBIT के ऊपर। और आने वाले टाइम में ये कई सारे और एक्सचेंज के ऊपर आने वाला है। तो अगर आप चाहो तो ये टोकन को आप ज़रूर बाय कर सकते हैं।